नमस्कार दोस्तों दोस्तों हम देख रहे थे रीट एग्जाम 2022 के लिए संस्कृत व्याकरण। आज हमारी क्लास नंबर छह रहेगी, जिसके अंदर हम संधि की नेक्स्ट संधि, नेक्स्ट संधि का जो नेक्स्ट प्रकार है हल संधि यानी व्यंजन संधि के बारे में अध्ययन करेंगे। बस आप अंत तक मेरे साथ बने रहें, एक एक चीज है उसको देखते रहें, ट्रिक के साथ यहां पर आपको पढ़ाया जाएगा दोस्तों। और जो भी साथी संस्कृत व्याकरण का संपूर्ण कोर्स लेना चाहते हैं, नोट्स हो, वीडियो हो, शिक्षण विधियां हो, प्रश्न उत्तर हो, या इसके अलावा जैसे ही एग्जाम नजदीक आई तो एक महीने पहले तीस मॉडल पेपर मिलेंगे संस्कृत के, वो Kuchaman Online Classes download कीजिए ऐप, और स्टोर में लिंक दी गई है वहां से भी कर सकते हैं, प्ले स्टोर पर भी मिल जाएगी, और ऐप के अंदर स्टोर में जाना है वहां पर यह कोर्स आपको मिल जाएगा दोस्तों। और बाकी की जो क्लासें आप देखना चाहते हैं अगर, तो आपको यूट्यूब की प्लेलिस्ट के अंदर सभी क्लासें हैं जो मिल जाएगी दोस्तों। शुरू करते हैं आज की इस क्लास को। इससे पहले एक बार सभी साथी वीडियो को लाइक, शेयर और जो भी नए साथी जुड़ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज हम देखने वाले हैं मित्रों, आज की क्लास में हम देखेंगे सिर्फ व्यंजन संधि के बारे में। स्पीड के साथ देखेंगे मित्रों, नोट्स बना लेना, अगर नोट्स नहीं बनाए तो अभी बोल रहा हूं समझ में नहीं आएगा। नोट्स कंप्लीट करते जाइए, अपने अपने आप समझ में आता जाएगा, क्योंकि ट्रिक छोटी है, दो दो तीन तीन पेज में आपकी संपूर्ण ट्रिक कंप्लीट होती जाएगी मित्रों। तो चलिए मित्रों, सबसे पहले देखते हैं ये हल या व्यंजन संधि होती क्या है। सभी को पता है, जो क्लास देख रहे हैं मेरे को पता है, सबको पता है व्यंजन संधि क्या होती है। व्यंजन वर्ण के बाद स्वर या व्यंजन वर्ण आ जाए, व्यंजन वर्ण के बाद स्वर या व्यंजन वर्ण आ जाए तो वहां पर जो विकार होगा वो व्यंजन संधि का विकार होगा दोस्तों। अब चलते हैं प्रकारों की ओर। पहला जो हमारा प्रकार आता है व्यंजन संधि का, वो आता है सचुत्व संधि। इसका उदाहरण आपके सामने मैं पहले रखूंगा, फिर आगे समझाने का प्रयास करूंगा। उदाहरण बहुत दूंगा दोस्तों। उत प्लस चारणम, ये एक व्यंजन संधि का ही उदाहरण है, आपके सचुत्व का ही। इसको देखिए मित्रों, अब देखिए क्या कहती है। सूत्र होता है सचुत्व संधि का, स्तो सचुना सचु, स्तो सचुना सचु। इस सूत्र के अनुसार स और तवर्ग के बाद अगर स और चवर्ग आता है, स और तवर्ग के बाद स और चवर्ग आता है, तो आपका जो पहले वाला स और तवर्ग है ना मित्रों, ये ये किसमें बदल जाएगा, ये इसमें बदल जाएगा। जो स है आपका सड़क वाला, ये सलगम वाले में, और तवर्ग है वो चवर्ग में बदल जाएगा मित्रों। अब देखिए कैसे बदलेगा, ये नीचे बदला हुआ मैंने बताया आपको कि ये इसमें बदल जाएगा मित्रों। अब देखिए उत तय किसका है आपके, तय इसका है, ये रहा, तय यहां से आया है तो पहले से आ गया। च कहां से आया है, च देखिए यहां से आया है, आया ना मित्रों यहां से, देखिए यहां से ये च आया है। तो जो तय है आपका ये किसमें बदलेगा, च में। त किसमें बदलेगा? च के अंदर। तो क्या बन जाएगा? उ, त बदल गया च में, बाकी चारणम लिख दो आगे, यह बन गया उच्चारणम। तो यहां पे देखिए आपको च दिखाई दे रहा है, वो किस नियम से या किस संधि से बदला आपके? सचुत्व संधि से। कौन सी संधि हो गई यहां पे? व्यंजन संधि की सचुत्व संधि। चलिए आगे और कुछ उदाहरण है वो भी आपके सामने रख देता हूं। देखिए यहां पे कस प्लस चित्त स, अब हमने जो पढ़ा था वो क्या था? स और त वर्ग के बाद में अगर श और च वर्ग आए, यही था ना मित्रों, तो ये किसमें बदल जाएंगे? ये किसमें बदल जाएंगे? स और च वर्ग में बदल जाएंगे। यही चीज थी हमारी। अब देखिए यहां पे स के बाद में च वर्ग आ रहा है, स के बाद में च आ रहा है, तो स किसमें बदलेगा आपका? स बदलेगा स में। ये देखिए यहां पे कश्चित बदल गया। उद प्लस जीवनम, द त थ द, त वर्ग का है द, और आगे आ रहा है च वर्ग का जय, तो द किसमें बदल जाएगा? च वर्ग में। च वर्ग में द के स्थान पे तीसरे स्थान पे आएगा जय। ये देखिए यहां पे जय, उज्ज जीवनम बन गया मित्रों। आगे देखिए मित्रों, कियत चीरम, कियत त के बाद में च वर्ग, त के बाद में च आ रहा है, तो त किसमें बदल जाएगा? त बदल जाएगा आपका च में। और देखिए कियत चीरम बन गया ना, ये देखिए ये च लगा हुआ आपका। तपस प्लस चरिया, स के बाद में च, तो स किसमें बदलेगा? स आपका है जो स में बदलेगा। देखिए तपश्चर्या, ये स आपका बदला हुआ। ये होती है आपकी शचुत्व संधि। सिर्फ मित्रों अभी बता रहा हूं आपको, आपको उदाहरण नहीं लिखने, आपको इतना ही लिखना है। शचुत्व संधि बनाओ, शचुत्व संधि हेडिंग डालो, नीचे इतना लिख लो, और एक उदाहरण ये है जो नीचे आप लिख लो। शॉर्ट में नोट्स बनवा रहा हूं मित्रों। आगे चलिए दूसरी संधि की ओर। देखिए मित्रों दूसरी संधि इष्टुत्व संधि। सूत्र क्या है? इष्टु ना इष्टु। संधि कौन सी है? इष्टुत्व। सूत्र क्या है? इष्टु ना इष्टु। इंपॉर्टेंट चीज मित्रों याद रखनी है आपको, ये नहीं आप भूल जाओ। अब चलिए मित्रों ये संधि क्या कहती है? यह संधि कहती है कि स और तवर्ग के बाद में श और ट वर्ग आ जाए। जो शचुत्व संधि थी उसी में स और तवर्ग के बाद में क्या आ रहा था मित्रों? स और तवर्ग के बाद में क्या आ रहा था? श और च वर्ग आ रहा था। जबकि आपकी ष्टुत्व संधि है, इसमें स और तवर्ग के बाद में स और ट वर्ग आता है। ऐसी स्थिति होती है तो जो ये आपके स और तवर्ग है ना, ये किसमें बदल जाएंगे? श और ट वर्ग में बदल जाएंगे। कैसे मित्रों? कुछ उदाहरण देकर बताऊं तो देखिए मित्रों, ये रहा आपके सामने उदाहरण। उदाहरण कुछ हटकर लेकर आया हूं जिससे आपको भी पता चले कि इस उदाहरण में कैसे होगा। तो देखिए ये रहा रामस रामस प्लस टीकते, ये रहा रामस प्लस टीकते। ये स देखिए यहां पे दिखाई दे रहा है, ये स रहा आपका, ये ट और ये ट वर्ग रहा, मतलब जो ये स है ये किसमें बदलेगा, ये किसमें बदलेगा, इस स में। अब मिलाइए इनको, क्या बनेगा, रामस टीकते, ये बन गया आपका। इस प्रकार यह है संधि रामस टीकते। दोस्तों समझे कुछ, क्या कहना है इस संधि का? इस संधि का कहना है स और तवर्ग के बाद में श और टवर्ग आए तो पहले वाला स और जो पहले वाला है ना ये, ये किसमें बदल जाएगा, इसमें ही बदल जाएगा मित्रों। अब उदाहरण जो मैंने यहां पे मुख्य उदाहरण लिखे हैं वो देख ले मित्रों। देखिए द के बाद में ड, ये देखिए ये तवर्ग का है, ये ड टवर्ग का है, तो द के बाद में ड आ रहा है तो द किसमें बदल जाएगा, ड में बदल जाएगा, और ये बदला रहा उड्डीन। रास, यहां पे देखिए रास प्लस त्रम, रास प्लस त्रम। अब यहां पे थोड़ा सा सोचना है मित्रों, यहां पे देखिए आपके क्या है, त र म, ये है ना मित्रों। तो ये जो आपका त, थोड़ा सा इस उदाहरण को ध्यान से देख लें, यहां पर पहले आ गया आपका स और बाद में है त, तो रा स, इस चीज को तो आप चेंज कर नहीं सकते। आगे क्या मिला आपको, त र म, यही तो मिला है ना। अब मित्रों देखिए त के बाद में स आ रहा है, त वर्ग के बाद में स आ रहा है, तो यहां पे त है, ये त किसमें बदलेगा, ट में बदलेगा। किसमें बदलेगा, ट में। तो बनाइए, ये रा, ये आधा आपका स, ये ट आ गया और ये नीचे रे लग गया और ये म, ये बन गया आपका राष्ट्रम मित्रों, समझे। इसी प्रकार का एक उदाहरण आपके सामने और रख दूं मैं। ये देखिए नस प्लस त, नस प्लस त, देखिए त के बाद में स, त, त के बाद में स आ रहा है तो त किसमें बदल जाएगा, ट में बदल जाएगा। अब देखिए मिलाइए, ये न, ये आधा स और त बदल गया ट में, ये बन गया नष्ट दोस्तों। आई समझ में? ये होती है आपकी ष्टुत्व संधि। तत् प्लस टीका, त के बाद में ट आ रहा है, त के बाद में ट आ रहा है, तो त किसमें बदल जाएगा, ट में। त किसमें बदल जाएगा, ये ट में, और तट्टीका बन गया। करिस प्लस न, यह बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, यहां पे थोड़ा सा ध्यान देना आपको। क्या मिला आपको यहां पे, करिस प्लस न। अब यहां पर यह परिवर्तन कैसे होगा, अगर अंत में आपको न मिले, करिस प्लस न, अब यहां पे देखिए न मिल रहा है आपको, तो देखिए त थ द न, न किसमें बदले, यहां पे तो स आ गया आपका, यहां पे न, इसी संधि की तरह जो हमने यहां पर देखिए ना ये, तो न किसमें, न के बाद में स, तो न बदल जाएगा हण में, और ये बन गया आपका यहां पर देखिए मित्रों, यहां पर देखिए ये, ये देखिए आपका क्या बन गया है, करिषण है दोस्तों। यह होती है आपकी ष्टुत्व संधि। चलिए तीसरी संधि की ओर, लंबी क्लास होती जा रही है इसलिए थोड़ी स्पीड के साथ देखते हैं। जसत्व संधि, सूत्र क्या है, जला, जलाम जसो अंते, जलाम जसो अंते। संधि कौन सी है? जसत्व संधि। देखिए पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा वर्ण हो, स स स है हो, यानी कि जो दो वर्ण होते हैं, ये पहला वर्ण है, इसमें ये जो अंतिम वर्ण है, इनमें पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा वर्ण या स स स है हो, और इसके बाद बाद वाले जो स, जो बाद वाला जो शब्द होगा उसका पहला वर्ण होगा वो तीसरा, चौथा, पांचवा वर्ण हो, स्वर हो या ये व र ल है हो, इनमें से अगर आता है मित्रों तो क्या होगा? जो ये पहले वाला है ना, ये अपने ही वर्ण के, अपने ही वर्ग के तीसरे वर्ण में बदल जाएगा मित्रों, अपने ही वर्ग के तीसरे वर्ण में। एक उदाहरण लिखकर बता दूं आपको, फिर बाकी के उदाहरण हम देख लेंगे मित्रों। तो देखिए मित्रों, ये रहा आपका उदाहरण। उदाहरण है सत प्लस, आगे आपको आचार लिख देते हैं, ये रहा सत प्लस आचार। देखिए ये तय, तय है आपका पहला वर्ण, ये रहा आपका पहला वर्ण। यहां पे आ रहा है आ, आ क्या है? स्वर, ये रहा आ। अब ये तय किसमें बदलेगा? अपने ही तीसरे वर्ण में, अपने ही तीसरे में, तो किसमें चला जाएगा? त थ द में। बनाइए स, ये द, ये आकर मिल जाएगा तो आ, स दा और ये चार, ये बन गया सदाचार। ये होती है जसत्व संधि मित्रों। चलिए इसके उदाहरण देख लो, ये रहे आपके सामने उदाहरण। देखिए मित्रों, सट प्लस आनन, ट पहला वर्ण है, ए आ गया स्वर है, तो ट किसमें बदल जाएगा? अपने के तीसरे में, और तीसरा ट ठ ड बन गया, तो ये बन गया, यहां से ये ड बन गया। ये देखिए सडानन। दिक प्लस अंबर, क पहला वर्ण ए स्वर है, तो क किसमें चला जाएगा? ग में, ग में चला गया, दिगंबर बन गया। दिक प्लस गज, क पहला वर्ण है और ग क्या है आपका? तीसरा वर्ण है, तीसरा चौथा पांचवा वर्ण आ सकता है यहां पर, यह व र ल है आ सकता है आगे, समझे? तो यह बदल जाएगा ग में, यह बन गया दिग्गज। अच प्लस अंत, यहां पे अच प्लस अंत है, च पहला वर्ण है, बाद में स्वर आ रहा है, तो च किसमें चला जाएगा? जय में, अजंत बन जाएगा। यह देखिए अब मित्रों जो हम जसत्व संधि यहां पे पढ़ रहे हैं ना, इसके दो नियम मिलते हैं। दूसरा सूत्र देखिए मित्रों, दूसरा सूत्र क्या कह रहा है? जलाम जसे जसी, जलाम जसे जसी दोस्तों, यानी कि चौथे वर्ण के बाद अगर चौथा वर्ण आए तो क्या हो जाता है? तीसरा वर्ण, चौथे वर्ण, वही सूत्र है, इसको अलग तरीका मैंने लेकर आया हूं, वही सूत्र है। अगर चौथे वर्ण के बाद चौथा वर्ण मिले तो तीसरे वर्ण में पहले वाला जो वर्ण है चौथा, ये तीसरे में बदल जाएगा। लब है प्लस the, यहां पे देखिए ब, ब कौन सा है? चौथा है। यहां पे द, ये भी चौथा है, तो ये ब ये किसमें बदल जाएगा? तीसरे में, और ब का तीसरा हो जाएगा ब, ये लब्ध, ये देखिए ये ब आ गया। युद्ध प्लस दम है, ये चौथा, ये चौथा, द बदलेगा आपका तीसरे में, तो तीसरे के अंदर द कौन सा आएगा? ये द आएगा, युद्धम, ये बन गया मित्रों। ये है आपकी जसत्व संधि। चौथी संधि की ओर चलें तो आती है चतुर्व संधि। देखिए मित्रों चतुर्व संधि, सूत्र होता है खरीच। सूत्र क्या है आपके चतुर्व संधि का? खरीच। पहले दूसरे तीसरे वर्ण के बाद पहला दूसरा या स स स आ जाए, पहले दूसरे तीसरे चौथे वर्ण के बाद अगर पहला दूसरा वर्ण और स स स आ जाए तो ये सभी के सभी पहले वाले वर्ण प्रथम वर्ण में बदल जाएंगे मित्रों। कैसे बदलेंगे? अब देखिए एक उदाहरण में लिख दूं आपको यहां पे, देखिए उदय हो गया, आगे लगा दें इसके सौ लगा दें, ये सौ, उद प्लस सौ, ये कौन सा है? तीसरा वर्ण है। ये स कौन सा है? ये स, तो ये किसमें बदल जाएगा? अपने पहले में, किसमें? त। अब देखिए उ आधा त, ये स, ये व, बन गया ना उत्सव मित्रों। इसी प्रकार होती है चतुर्व संधि। जो उदाहरण है वो आपके सामने। देखिए सद प्लस कार है, द तीसरा वर्ण, आगे क पहला वर्ण, तीसरे के बाद पहला आ रहा है तो द अपने पहले में बदल जाएगा, पहले में बदलेगा तो किसमें बदलेगा? त में। ये देखिए त सत्कार है। विपद प्लस काल, द तीसरा है, क प्रथम वर्ण आ रहा है तो द पहले में बदलेगा त, ये देखिए विपत काल। उद प्लस तृण है, यहां पे द है तीसरा है तो बदलेगा किसमें? पहले में त और बाद में तृण, उत्तीर्ण। यहां पे आ रही है आपके चतुर्व संधि। नेक्स्ट पांचवी संधि आती है हमारे, वो आती है लत्व संधि, तोरली। इसका सूत्र क्या होता है मित्रों? लत्व संधि का सूत्र बताइए मित्रों क्या होता है? इंपॉर्टेंट संधि है आपके लिए, तोरली होता है मित्रों। देखिए अगर तय वर्ग के बाद में ल आ जाए, सिंपल सी संधि है, कोई बड़ी या लंबी संधि नहीं है, सिंपल संधि है। तय वर्ग के बाद में अगर ल आ जाए, साफ कहना चाहती है, क्या कहना चाहती है इस संधि को मित्रों? पर स्वर्ण संधि भी कहा जाता है, ये याद रखना है, पर स्वर्ण संधि भी इसको कहा जाता है, लत्व संधि भी इसको कहते हैं। तो देखिए अगर तय वर्ग के बाद में ल आता है, पहले के अंत में क्या है तय वर्ग और दूसरे शब्द के प्रारंभ में क्या है ल, तो जो पहला आपका तय वर्ग है ना ये किसमें बदल जाएगा? ल में बदल जाएगा। अब देखिए कैसे, जैसे आपने देखा होगा उद प्लस लेख, उद प्लस लेख। अब यहां पे उद, द किसका है? ये ये आपके तयवर्ग का है। यहां पे क्या आ रहा है? ल आ रहा है, तो ये द किसमें बदलेगा? द किसमें बदलेगा? ये जो मैं रेड कर रहा हूं ये ल में बदलेगा। बनाइए उ, द की जगह ये ल, आगे लेख है तो ये लेख लिख दो, बन गया ना उल्लेख। यही होती है लत्व संधि। उदाहरण देख लो, ये रहे आपके उदाहरण मित्रों। महत प्लस लाभ है, यहां पे तवर्ग है, बाद में ल आ रहा है तो ये तय किसमें बदल जाएगा? ल में, मल्ला बन गया। तद प्लस लीन है, द तवर्ग का है और बाद में ल आ रहा है तो द किसमें बदलेगा? ल में। ये देखिए तद प्लस लीन है, तल्लीन बन गया दोस्तों। यह होती है लत्व संधि। आगे चलिए, छठवीं संधि आती है हमारे अनुनासिक संधि। कौन सी है मित्रों? अनुनासिक संधि। यरो अनुनासिक के अनुनासिको वा, यह होता है इसका सूत्र दोस्तों। अब देखिए इसमें क्या कहना चाहते हैं, देखिए यहां पे ये रहा आपका क च ट त प वर्ग, यानी कि पांचों, जो आपके पांचों कैसे लेकर मैं तक के वर्ण 25 वर्ण आए और उनके बाद अगर वर्ग का पंचम वर्ण मिल जाए, हड़े ये हणे न मैं, ये पांचों देखिए हड़े ये हणे न और मैं, ये यहां पर आ जाए और पहले आपको कैसे लेकर मैं तक कोई वर्ण दे दिखाई दे, तो जो ये पहले वर्ण है ना कैसे लेकर मैं तक के, ये अपने ही पंचम वर्ण के अंदर क्या हो जाएंगे? परिवर्तित हो जाएंगे मित्रों। समझे कुछ? यही होती है आपकी क्या, कौन सी संधि? अनुनासिक। नाम से अनुनासिक, अनुनासिक वर्णों में परिवर्तन। उदाहरण आपके सामने है मित्रों, देखिए यहां पे पद प्लस नग है, ये द देखिए, ये आपके तवर्ग का है, तवर्ग का है, समझे, ये तवर्ग का आ गया। आगे क्या आ रहा है इसके? ये पंचम वर्ण न आ रहा है, क्या आ रहा है? न आ रहा है, तो ये किसमें चला जाएगा? पंचम वर्ण के अंदर, और पंचम वर्ण आपके देख का पंचम वर्ण होगा न। अब देखिए क्या बना, प द की जगह ये न आ गया और बाकी नग पनंग बन गया। वाक प्लस नियम, क के बाद में न आ रहा है, क के बाद में न यानी पंचम वर्ण, क के बाद में पंचम वर्ण आ रहा है तो क अपने पंचम वर्ण में जाएगा हड़े में, वाग नियम बन गया मित्रों। सट प्लस मासा, ट के बाद में मैं पंचम वर्ण आ रहा है तो ट चला जाएगा किसमें? अपने पंचम वर्ण हणे, षणमासा बन गया मित्रों। यही है हमारी क्या? अनुनासिक संधि दोस्तों। अनुनासिक संधि के आगे चले तो आ जाती है अनुस्वार संधि। मोनुस्वार है, यह होता है अनुस्वार संधि का सूत्र। इंपॉर्टेंट संधि है मित्रों, यह नहीं है कि बेकार संधि है। मोनुस्वार है। अगर प्रथम पद के अंत में आपको मिले मैं, प्रथम पद के अंत में क्या मिले? मैं, और द्वितीय पद के प्रारंभ में कोई व्यंजन मिले, समझे मित्रों? मैं के बाद आपको क्या मिल रहा है? व्यंजन। तो जो आपका ये मैं है ना, ये किसमें चला जाएगा? अनुस्वार में। ये अनुस्वार बना दी मैंने, समझे? उदाहरण देख लो मित्रों, हरीम प्लस वंदे, ये मैं आ रहा है और ये क्या आ रहा है? वह, यानी व्यंजन। मैं के बाद वह, तो ये मैं किसमें जाएगा? अनुस्वार में, हरीम वंदे, समझे? दूसरा उदाहरण भी देख लो, पापम शांतम, मैं के बाद में क्या आ रहा है? स, मतलब व्यंजन। तो मैं के बाद व्यंजन आ रहा है तो मैं चला जाएगा अनुस्वार में, पापम शांतम। ये होती है अनुस्वार संधि दोस्तों। आगे चले नेक्स्ट संधि की ओर। नेक्स्ट है अनुस्वार पर स्वर्ण संधि। यह बहुत इंपॉर्टेंट संधि है मित्रों, अनुस्वार पर स्वर्ण संधि। मित्रों समझने का प्रयास कीजिएगा, क्या कहने का मतलब है यहां पर। अगर अनुस्वार के बाद यह प्रत्याहार मतलब उष्म वर्ण को छोड़कर सभी व्यंजन, उष्म वर्ण होते हैं ना, स स स है, इनको छोड़कर अगर कोई सा भी व्यंजन आपको यहां पर दिखाई दे, उष्म वर्ण को क्या कर दो, यहां से हटा दो, बाकी व्यंजन यहां पर दिखाई दे अगर अनुस्वार के बाद, तो क्या होगा मित्रों? देखिए यहां पर ये जो अनुस्वार है ये पांचवां वर्ण है, जो आपके जो ये व्यंजन है ये पंचम वर्ण में चला जाएगा मित्रों। जो यहां पर व्यंजन है ना, इसके अनुस्वार अनुस्वार बदलेगा। कैसे बदलेगा अभी समझ में नहीं आया, उदाहरण लो मित्रों, जो यहां पे दिया हुआ यही उदाहरण ले लूं मित्रों, तो ले लो मित्रों। ये देखिए स सम, ये अनुस्वार मैं का है मित्रों, आगे आ रहा है जय। अब देखिए अनुस्वार के बाद जे आ रहा है, अनुस्वार के बाद जे आ रहा है, तो देखिए ये अनुस्वार बदलेगा पंचम वर्ण में, ये जो अनुस्वार है ये जाएगा पंचम वर्ण में, लेकिन पंचम वर्ण बनेगा आपके किसका, जय का। अब जय का पंचम वर्ण क्या होता है, ये ये आ गया मित्रों, देखिए ये नीचे बना हुआ भी है संजय, समझे मित्रों। ये होती है अनुस्वार परस्वर्ण संधि। उदाहरण देखिए, ये दो उदाहरण है, सम प्लस जे, तो देखिए ये बन गया कुम, यहां पे देखिए ये अनुस्वार प्लस अनुस्वार लगा हुआ है, आगे ठित दिया है, क्या दिया, ठित। अब देखिए ये अनुस्वार जाएगा पंचम वर्ण में और पंचम वर्ण आएगा ठेका, ठेका पंचम वर्ण क्या होगा आपके, हणे होगा। ये देखिए कुंठित, ये हणे पंचम वर्ण लगा हुआ दोस्तों। तो यह अनुस्वार परस्वर्ण संधि। नौवीं संधि आती है हमारी छत्व संधि। कौन सी संधि आई है? छत्व संधि, इंपॉर्टेंट संधि। चलिए देख लेते हैं ये भी क्या होती है, कोई कठिन संधि नहीं है। छत्व ससोषट्टी, यह होता है इसका सूत्र। अब क्या कहती है ये, पहले दूसरे तीसरे चौथे वर्ण के बाद अगर पहले पद के अंत में पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा वर्ण हो और उसके बाद दूसरे पद के प्रारंभ में अगर आपको स मिले तो ये पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा वर्ण है, ये तो च में बदल जाएगा और जो स है ये छ में बदल जाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, छत्व संधि बहुत इंपॉर्टेंट होती है मित्रों। उदाहरण से समझिए, ये देखिए आपका उदाहरण मित्रों, पहला, दूसरा, तीसरे वर्ण के बाद में स आए तो पहला, दूसरा, तीसरा तो च वर्ग में और स छ वर्ग में। सत प्लस शास्त्रम, ये त आ रहा है आपका, किसका है? तय वर्ण, तय वर्ग यानी तय आ गया है, तो ये आपके तय वर्ग का पहला वर्ण आ गया है यहाँ पे। अब देखिए आगे, आगे स आ रहा है और ये स रहा, तो ये जो आपका तय है ये किसमें बदलेगा? च में, और ये स किसमें बदलेगा? छ में। अब देखिए स, ये तय की जगह च और स की जगह छा, यानी यहां पे सात आ छा हो गया, सत्रम सचास्त्रम बन गया मित्रों। उत प्लस राय, यहां पे क्या है तय और यहां पे क्या है स, तो तय बदल गया छह में, स बदल गया छह में, उच्छ्राय बन गया। दावन प्लस सस्क न, तय थ द न, समझे मित्रों। अब यहां पर कुछ समझने का प्रयास कीजिए। दावन प्लस ससक, यहां पे ये आपके कौन सा वर्ण आ गया है मित्रों, थोड़ा सा सोचने का प्रयास कीजिए। दावन पंचम वर्ण प्लस स आ रहा है, तो जो न है ये किसमें चला जाएगा, न किसमें जाएगा मित्रों, सोचिए यहां पर। अब यहां पे आपका च नहीं बनेगा, पंचम वर्ण आ जाए ना तो पंचम वर्ण किसमें चला जाएगा, पंचम वर्ण अपना जो च है इसके पंचम वर्ण में जाएगा। पंचम वर्ण का च का होता है ये, ये देखिए, और स बचल जाएगा छह में, दावत छ सक है, यह संधि है दोस्तों, समझे मित्रों। और अगली संधि की ओर चलते हैं तो अगली संधि आती है तुगागम संधि मित्रों, बहुत ही संधि है, सिंपल सी संधि है तुगागम संधि। देखिए ह्रस्व स्वर के बाद में अगर छ आ जाए, ह्रस्व स्वर यानी कि ए हो, ई हो, उ हो, ये ह्रस्व स्वर होते हैं मित्रों। इनके बाद अगर छ मिले आपको, समझे मित्रों, तो जो जुड़ेगा तो तय का तो आगम होगा और तय बदल जाएगा च में, यानी कि जो प्लस है यहां पे तय का आगम होगा और जैसे ही संधि होगी तो ये च किसमें चला जाएगा, च में। तुगा तुग आगम, तय का आगम, नाम से ना तय का आगम मित्रों, और आगम होते ही तय बदल जाएगा च में। परि प्लस छेद, यहां पे ई की मात्रा है, ह्रस्व ई स्वर है मित्रों, आगे छ आ रहा है तो क्या होगा, प्लस की जगह तय का आगम होगा और जैसे ही दोनों जुड़ेंगे तो च का आगम हो जाएगा परिच्छेद, परि प्लस छेद दोस्तों, ये तुगागम संधि होती है। आगे दूसरा उदाहरण भी देख लो। दूसरा उदाहरण क्या कह रहा है, एक छत्रम, यहां पे क्या आ रहा है, क आ रहा है, यहां पे क्या आ रहा है मित्रों, क, और क के बाद में क्या आ रहा है, छत्रम, छ आ रहा है मित्रों। अब देखिए अब यहां पर देखिए मित्रों, जो क है आपका, ये जो क है मित्रों, ये किस में जाएगा? यहां पे सोचने वाली बात, थोड़ा सा ध्यान, क के बाद में क्या आ रहा है? च आ रहा है। जबकि हमने जो लास्ट उदाहरण देखा था उसमें क्या था मित्रों, यहां पे देखिए परी प्लस छेद। अब आप यहां पे डिस्टर्ब कहां पर हो रहे हो सर? यहां पर तो हमें हर्षव जो स्वर है वो दिखाई ही नहीं दे रहा है। दिखाई दे रहा है मित्रों, क के अंदर ए है, छिपा हुआ है, ए है, ए के बाद में छ आ रहा है, मतलब स्वर हर्षव स्वर के बाद में छ आ रहा है, तो आगम किसका होगा? तय का होगा। तय किसमें बदलेगा? च में, और ये च लगा हुआ एक छत्रम बन गया ना मित्र छोरों। ये होती है दोस्तों हमारी तुगागम संधि। और व्यंजन संधि की अंतिम संधि पूर्व स्वर्ण संधि। व्यंजन संधि की अंतिम संधि कौन सी है हमारी? पूर्व स्वर्ण संधि। देखिए पहले दूसरे तीसरे चौथे वर्ण के बाद में है आ जाए, पहले दूसरे तीसरे चौथे वर्ण के बाद अगर है आ जाए तो पहला दूसरा तीसरा वर्ण तो बदल जाएगा तीसरे वर्ण में, है चला जाएगा चौथे वर्ण में। इसी के चौथे वर्ण, जो पहले का तीसरा, पहले जो हमारे पहले पद का अंतिम वर्ण अगर पहला दूसरा तीसरा है तो ये तीसरे वर्ण में आ रहा है ना, ये तीसरा वर्ण आएगा और जो है वो इसी के चौथे वर्ण में बदल जाएगा। वाक प्लस हरि, पहला वर्ण और बाद में है आ रहा है। अब देखिए मित्रों, पहला वर्ण है और बाद में है आ रहा है, तो ये किस में जाएगा? अपने तीसरे में ग में। है किस में जाएगा? अपने ग के बाद ग में, समझे मित्रों। अब देखिए वाग गरी, इसको वाघरी भी आप लिख सकते हो, यह भी इसका सही माना जाएगा। अच प्लस इनम, च के बाद है तो च जाएगा अपने तीसरे में, तीसरा जय, और है जाएगा अपने इसके तीसरे में जय। ये देखिए अजिनम और अजहिनम भी इसको आप लिख सकते।